कुछ मैंतमेटिक्स के कुछ फिजिक्स के तो यह कुश्चन है मैंने पूरे पूरे तो नहीं लगे आप समझ जाएंगे वर्ट सप्पे तो मौजूदी है तो सिंपल हार्मोनिक मोशन होता है यह बाद याद रखिएगा साउंड का जो टाइम होगा एक जगा से दूसरी जगा जाने का वो मैक्सिमम कब होगा इसमें एक ओप्षन है डियूरिंग विंटर तो यह नहीं होगा बलके एक ओप्षन दे रखा है गलीबन बी पर डियूरिंग समर स्थिक आधा है साउंडं कभiko फोचे की दूसरी जगह पर यह एकास्टिक प्रोपर्टिस पर एपन्ड करता है रहीं करता है लेकिन एक्व्छ प्रोपर्टीस टैम्परीचर पर करते हैं क्योंकि डैंसिटी कम ज्यादा हो जाती हैं विंटर में ज्यादा देंसिटी हो जाएगी तो साउंड को कम टाइम लगेगा एक जगा से दूसरे जगा पुचान पहुंचने में विंटर उस्वारी समर के अंदर क्या होगा कि डैंसिटी ऑफ एर जो होगी वो बढ़ जाएगी सो घट जाएगी क्योंकि डैंसिटी घट जाएगी तो टाइम ज्यादा लगेगा विल्वी मैक्सिमम मैक्सिमम पुछा है तो आंसर आप समर के लिए लगाएगे ओके नौ कुछ कुश्चन मैथमेटिक्स के हैं वो लेंगे एक कुश्चन है, find the value of x in the equation ठीक है, find the value of x, x बताना है आपको equation है, 1 plus 25 by 144 square root है, is equal to 1 plus x by 12, ठीक है यह देखके आपको अंदादा हो जाने चाहिए कि यह square root हमें हटाना है यानि यहाँ पर square लगाना है, बास होज़ बैए, हाँ तो यह square root हटा दे, इसका square लगा दे, तो यह हो जाएगा 1 plus 24, 5 by 144 is equal to 1 plus x by 12 का whole square बास समझ में आती है क्या, यह हो जाएगा 1 plus 25, 1 को मैं भी खतम नहीं कर रहा हूं, जान बूच के, 1 का square हो जाएगा plus x का square upon 144, plus 2 into 1 into x by 12, तो यह हो जाएगा x by 6, 1, 1 के square से cancel हो जाएगा, बास समझ में आती है, सबको 6 से cancel कर दे, इसको 6 से cancel कर दे, इसको भी 6 से cancel कर दे तो यह हो जाएगा, 25 बटे, 6 दुनी 12, 6 चुक 24, x square बटे, 24 plus x by 1, ठीक है, यहाँ से हमने, तो quadratic equation बन जाएगे, ठीक है, इसको आप calculate कर लिएगे, x की जो value दो आएगे, वो दो आएगे, एक तो x की value आएगे, minus 25, ठीक है, जोकि invalid होगी यहाँ पर, दूसरी value आएगे, x की 1, तो x is equal to 1, यही basically answer होगा, options में दिया हुआ भी आई है, ठीक है, now second question है, वो लिख रहा हूँ, इसे आप note कर लिए, second question है, solve the equation, 5 की पावर अंडर रूट एक्स, plus 12 की पावर अंडर रूट एक्स, ठीक है, दिख रहा है, is equal to 13 की पावर अंडर रूट एक्स, अंडर रूट एक्स, 5 की पावर अंडर रूट एक्स, 12 की पावर अंडर रूट एक्स, 13 की पावर अंडर रूट एक्स, 5, 12 और 13 ये पाइथागोरस ट्रिपलेट है, पाइथागोरस ट्रिपलेट क्या होता है, जब दो नंबर के, स्क्वाइर्स का सम, किसी तीसरे के स्क्वाइर के सम किसी तीसरे नंबर के स्क्वाइर के बरावर हो तो उसे हम पाइथागोरस ट्रिपलेट कहते हैं तो यह पाइथागोरस ट्रिपलेट है क्योंकि हम जानते हैं 5 का स्क्वाइर प्लस बारा का स्क्वाइर पांच का स्क्वाइर होगा है पच्चेस बारा का स्क्वाइर होगा है एक सचावालेश यह तीनों आगए एक सोन अत्तर और यह बरावर होता है तेरा का स्क्वाइर तो पांच का स्क्वाइर 12 का स्कुरार 13 का स्कुरार ठीक है यह इसी तरीके से सवाल स्वाल हो जाएगा पाइथागोरा ट्रिपलेट आपको याद रखनी चाहिए इसके ऊपर की भी याद रख लिएगा तो यहीं से सीधी सीधे आपको पता चल जाएगा कि अंडर रूट एक्स इस इक्वल टू के बरावार है तो एक्स इस इक्वल टू फॉर यही आंसर हो जाएगा ओके और क्वेश्चन देख लेगा एक क्वेश्चन और पूछा है एक बच्चे ने क्वेश्चन क्या है 3.5 x 3.5 x पिलस 2.5 x is equal to 64-2 x 64-2 x यह क्वेश्चन तो बहुत एजी क्वेश्चन है साड़े तीन x धाई x जोड़ रहें दोनों को कितने हो जाएंगे 6 x हो जाएंगे competition में तो ऐसी करिए 2 x है माइनस का इदर ले आईए is equal to 64 कितना हो गया 8 x हो गया 64 तो x किस के बरावर आगया 8 के बरावर आगया का इसार एक क्वेश्चन और है यह यह जो क्वेश्चन है जो आपने मुझसे पूछा है मैं क्वेश्चन आपको वार्ट सपर तो भेजी रहा हूं यहां लिख रहा हूं मैं आपको इफ 4 की पावर x plus 2 की पावर y is equal to 128 ठीक है यह लिखवा है और लिखवा है and 4 की पावर 3x plus 2y is equal to 9xy ठीक है तो इसमें x और x और y की वैल्यू इसके options दे रखे नीचे तो जो आंसर जो भी आएगा आप निकालेंगे उसको मैं आपको समझा जे रहा हूं यहां गल्ती ही है यह basically 4 नहीं है यह 3 है यह 4 नहीं है बलके यह 3 है इसको ऐसे लिख़ए 3 की पावर 3x plus 2y is equal to 9 की पावर xy ऐसे लिखेंगे तो जो options है उसमें से आंसर आजाएगा आपका दूसरी खास बात क्या गरेंगे यह जो 128 है इसको आप हैसे लिख दिए 2 की पावर 7 बहत समझांगे इसको क्या कर दिए इसको लिख दिए 2 की पावर यहां से 2 निकाल ली इसकी पावर 2x plus 2 की पावर वाई त इसको आप क्या लिख सकते हैं इसको 2 की पावर 2x PLUS Y is equal to 2 की पावर 7 तो 2 x PLUS Y किसके बदाबर आ गया seven के बदाबर आ गया एक equation मिल गई एक equation आपको यहां से मिल जाएगी है ना एक equation आपको यहां से मिल जाएगी इस 9 को को spilt कर दीजिए का 3 की पावर 2xe2 to exchange की प्रावर आगया 3x плюс 2y की प्रावर लिएhew को इक्वेशन कि मिल जाएकी दो ईक्वेशन बिल गई कि है यह ना यह हो गया यह हो गयाTo कि यह हो गया कई कुश्शन होगा है अभी अमान के कुश्शन मचे कुछ तो वो हम उनलाइन क्लासे में इंशालला लाइफ क्लास में कराएंगे ओके